गुद मॉर्निंग स्टूदेंस वेल्कम टियर ओनलाइन क्लास तोड़े वी एर गुएंग तो डिस्कर्स अबाउट चैप्टर थर्ड अफ्लासिक्स और इस नेम इस प्लेंग विद नंबर्स अन दिस यूर लेक्ट्चर फर्स तो फर्स सामें राइट अल्ड़ फैक्टर्स आपने हुंदिया कोई नंबर आपन 24 देता आप इस दे फैक्टर्स फाइंड काने इट मींस वो सारे टेबल लिखने है जिनना दे वेच्चर 24 एक्जिस्ट करदा 24 ओंदा है तो फैक्टर्स ओफ 24 की होए 1 2 3 4 6 12 & 24 तुस चेक कर सा देना सारे नंबर्स दे भी 24 ओंदा है ए इगल हो रियाद रखने है कि 1 & number itself that is 24 हमेशा इस दे फैक्टर होणगी 1 सब नंबर्स दा फैक्टर हुंदा है and 24 जो खुद नंबर है यह भी अपना फैक्टर आप होएगा and बाकी तुसी नंबर्स देख सा दियो इनना सारे टेबल्स दे वे 24 ओंदा हैगा same 15 है 15 आपने को फैक्टर्स की होए वान 3 दे टेबल विच भी ओंदा है 5 दे टेबल विच भी ओंदा है 15 itself same 21 अपने को लेवान 3 दे टेबल चौनदा है 7 दे टेबल चौनदा है 21 itself 27 दे भी आप लेख साग दियां ठीक है जी next वाड़े कोल कुछ नंबर देते होए तुसी यह ना दे आपैदर ने हैं कि खुद है तो हांजी सबनू क्लीर होगे फैक्टर्स अगला साममें जी अपने को राइट फ़र्स्ट फाइब मल्टीपल्स ऑन 5 मल्टीबर्स जदो किया हो वेता आपा ज़स्ट फाइव फाइव जिवे फाइवे फाइव दे मल्टीबर्स लिखने है 5 5 तो बाद की ओंदा जी 10, 5 दा टेबल पादो हैं, अपा 15, 5, 4, 20, 5, 5, 25, किन्ने मल्टिबल कैसी 5 कैसी, आपा 5 ता किस दा टेबल लिखता, 8 दा भी तुसी टेबल लिखना हैं जी 5 ता, 8, 8, 2, 16, 24, 32, 40, एंड यहीं 9 दा लिख लिख लिए, 9, 18, 27, 36, and 45, हाँ जी नेक्स्ट अपनी मैचिंग है, अपा इसनों मैच कार देखो, 35 है, यह दरो 35 दी केली ओप्शन सही है, मल्टिबल ओफ 7, जो 35 है, वो 7 दे टेबल बेच आ रहे हैं, सो मल्टिबल ओफ 7, 15, फैक्टर ओफ 30, 16 है जो, वो 8 दा मल्टिबल है, 20 है जो, 20 दा फैक्टर है, 25 है, जो 50 दा फैक्टर है, सो एक उप्शन अपनी ज्यादा सी ओफ दा कोई अंसर नी बान रहा, एंड लास्ट साम है, फाइंड आल मल्टिबल ओफ 9, अप्टु 100, 9 दे सारे मल्टिबल लिखने या 100 तक, इट मीज 9 दा टेबल लिखा गया, अपा हंड़तों पहला पहला, सो मल्टिबल 9 दिखे रहे हैं, 9, 18, 9, 3, 27, 36, 45, 54, 63, 72, 81, 90, 9, 10, 90 तक आ गया, बट अपा हंड़तों पहला देख दे हैं, कोई होर नमबर हों दा है, सो 11, 9, 99 आ रहे हैं, सो ए थोदा का अपने होगे मल्टिबल, सो अपनी एक साइस कम्प्लीट है, I hope साबनों समझ आ गया, थैंक यू